Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय की करंट एनर्जीज डियर गाइस आपके पर्सन की क्या है टैरो कार्ड में देखेंगे। चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। सो, बोलना चाहूँगी कि जनरल रीडिंग है, सभी लोग देख सकते हैं एंड टाइमलेस रीडिंग है, तो कोई भी टाइम बाउंडेशन नहीं है, आप कभी भी किसी भी टाइम पर मेरी टैरो card reading को देख सकते हैं। सो, चलिए स्टार्ट कर लेंगे। अभी की एनर्जीज आपके पर्सन की आपको लेकर क्या हो रही है, वो आपको लेकर क्या फील कर रहे हैं, उनके मन में आपको लेकर क्या कुछ चल रहा है, उनके दिल में आपके लिए क्या फीलिंग्स है, जो उनका दिल है, जो उनका दिमाग है, वो आपके लिए क्या सोचता है, क्या चलता रहता है उनके माइंड में, इन सारी ही चीज़ों को टैरो कार्ड में देखेंगे। सो, चलिए देख लेते हैं। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा अगर आप मेरी रीडिंग का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो। और आज की रीडिंग में ये भी देखेंगे कि आपके जो पर्सन है, चाहे कांटेक्ट में हो या फिर नो कांटेक्ट सिचुएशन में हो, क्या वो आपके पास रहना चाहते हैं, क्या वो आपसे रिश्ता चाहते हैं, क्या आ, उन उनके मन में है कि वो आपके साथ ही रहें या आप उनका नो कांटेक्ट चल रहा है तो क्या वो रियूनियन चाहते हैं, तो क्या चाहते हैं, इन्हीं सारी चीज़ों को देखेंगे। जो भी कुछ आएगा कवर करूँगी मैं। सो, कार्ड्स आ जाएं यूनिवर्स प्लीज़। देखते हैं सबसे पहले कि उनके दिल में क्या है आपके लिए। सबसे पहले आज यही देखेंगे दिल में क्या है। देखो यहाँ पर तो फाइव ऑफ पेंटिकल्स आया हुआ है, जो कि साफ ये बता रहा है कि आपके पर्सन को आपकी वजह से बहुत स्ट्रेस हो रहा है, बहुत टेंशन हो रही है। क्योंकि आ, देखो देखिए आपके जो पर्सन है ना, आ, इस समय जहाँ तक मेरी एनर्जी, जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ, इनका आ, कुछ ऐसा एनर्जीज आ रही है जो कि कहीं ना कहीं या तो नो कांटेक्ट स्थिति में है, जो कि मतलब या तो मिल नहीं पा रहे हैं, आपसे बात नहीं हो पा रही है, जिसके लिए तरस रहे हैं। देखो क्या है ना कि ये पर्सन अपना प्यार तो इतना नहीं जता पा रहे हैं इस समय पर भी, लेकिन इनकी जो फीलिंग्स हैं आपके लिए, जो एनर्जीज़ हैं इनकी आपके लिए ना, वो बहुत ट्रू हैं, ठीक है। मतलब एकदम से अगर मैं मोस्टली फीलिंग्स ट्रू है और आप अगर इनसे बात कर रहे होगे अभी या फिर इनके साथ कांटेक्ट में होगे, ठीक है, तो आपको आ, कुछ भी क्लियरिटी नहीं मिल रही होगी। आपको ये ज़रूर लगता होगा जब आप इनसे बात करते होगे कि ये इंसान प्यार तो बहुत करता है लेकिन कहीं ना कहीं इस समय गुस्से में है या फिर आ, कुछ ऐसा इस तरीके का जो रिएक्शन मिल रहा है जिसमें इनको आपको लगता होगा कई बार मूड स्विंग है इनका, चीज़ें इनके हिसाब से नहीं हो रहा है, मतलब मूड बहुत स्विंग है, आज कुछ कह रहे हैं कल कुछ कह रहे हैं, ये वाली सिचुएशन लग रही होगी, क्लियरिटी नहीं मिल रही होगी अगर कांटेक्ट में है तो। बट ये कार्ड यहाँ पर ये भी कह रहा है कि देखो अगर आपका इनसे कांटेक्ट नहीं है तो आप ये समझ लो कि ये इंसान आपके लिए तड़प रहा है, बहुत ही ज़्यादा फीलिंग्स लव है, प्यार बहुत ज़्यादा करते हैं, आपसे जितना प्यार है इतना किसी के साथ नहीं है इनको प्यार, इनकी फीलिंग्स ट्रू है लेकिन इस समय बहुत ज़्यादा मेंटली तौर पर परेशान है, ठीक है। एज कहीं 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 एज का ऐसा दिख रहा है कि या तो आप इनसे एज में बड़े हो या फिर आप इनसे एज में कम भी हो सकते हो। आ, कहीं कहीं एज बराबर दिख रही है बट कहीं कहीं एज गैप दिख रहा है, तो नॉर्मली हो सकता है कि आपकी ऐसी हो, आ, क्योंकि एनर्जीज दिख रही है तो डेफिनेटली होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ अपने प्यार को क्या है ना कि मेन चीज़ है कि आपसे प्यार करते हैं और ऐसा नहीं है कि इन्होंने अपना प्यार कभी आपके साथ शेयर नहीं किया, इन्होंने हमेशा किया है, अपने रिश्तों को भी शेयर किया है। लेकिन आ, कुछ दिनों से आ, इनके अंदर ना एक बहुत ज़्यादा बदलाव महसूस हो रहा है। या तो ये किसी के टच में आए हैं तो ये इस तरीके से बदल गए हैं, या आपके रिलेशनशिप के ऊपर किसी को डाउट है, इनकी फैमिली होगी या कोई ऐसा इंसान होगा जो कहीं ना कहीं ये जानता है कि ये बन, ये जो भी पर्सन है ना आपके, चाहे मेल पार्टनर हो चाहे फीमेल पार्टनर हो, ये आपसे बहुत ज़्यादा लव करते हैं, ठीक है। जब उसको ये पता चल गया कि ये आपसे लव करते हैं ना, तो वो इंसान इनके ऊपर नज़र रखने लगा, ठीक है, उसका फोकस इनके ऊपर रहने लगा और वो पूरी तरीके से इन्वॉल्व हो गया आपके रिश्ते को लेकर, काफ़ी ज़्यादा झगड़े फैलाने लगा, आपके पर्सन की भी हर एक्टिविटी पर नज़र रखने लगा। इस वजह से क्या होता है कि आपके पर्सन अपनी चीज़ों को ना खुलकर नहीं बोल पा रहे हैं। तो यहाँ पर फाइव ऑफ पेंटिकल्स ये बता रहा है कि आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा परेशान है। कांटेक्ट में मैंने बोला ना कि कांटेक्ट में हो चाहे कांटेक्ट में ना हो, लेकिन ये बंदा आ, आपके रिश्ते को तोड़ना नहीं चाहता है बिल्कुल भी, ठीक है। लेकिन इनके ऊपर जो प्रेशर पड़ रहा है आपके रिलेशनशिप को लेकर, जो प्रेशर में है, ये जो फीलिंग्स इस टाइम हो रही है ना, वो काफ़ी ज़्यादा मेंटली तौर पर इनको परेशान कर रही है, फिज़िकली तौर पर भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हो रहा है। आ, तो ये सिचुएशन यहाँ पर दिख रही है, ठीक है, ये स्थिति यहाँ पर इनकी दिख रही है। ओके, अब यहाँ पर जो कार्ड है किंग ऑफ वैंड्स का है, तो किंग ऑफ वैंड्स काफ़ी ज़्यादा मतलब इस चीज़ को भी बोल रहा है कि स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है आपका इनके बीच में, और ये जो रिलेशनशिप है आपका इसको देखकर भी ऐसा लग रहा है कि इस समय ये पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं, कुछ इम्पोर्टेंट डिस्कशन करना चाहते हैं आपसे जुड़े हुए। बहुत लंबा समय हो गया है इन्होंने बात नहीं की है। देखो यहाँ पर मुझे कुछ रिश्ते, वैसे तो ये रीडिंग आप marriage, love marriage, marriage marriage, love, extra marital और love live in family friends, like किसी के लिए भी देख सकते हो, लेकिन कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, उनको मैं बोल दूँ, अगर आप चलिए मैं बोल ही देती हूँ। यहाँ पर मुझे ना एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा दिख रहा है। आ, इसमें वन साइड सिंगल मैरिड आप हो सकते हो या फिर आ, ऐसा रिश्ता हो सकता है आपका। आ, दूसरी चीज़, मैरिड कनेक्शन आप लोगों के बीच में है, मैरिज का रिश्ता हो सकता है, मैरिज बहुत पुरानी मैरिज हो सकती है आपकी, और या फिर आपकी न्यू मैरिज भी हो सकती है, तो बहुत पुरानी होगी या फिर नई शादी भी हो सकती है आपकी इनके साथ, या फिर ये क्योंकि कहीं ना कहीं आपके रिश्ते में देखो यहाँ पर डेविल की एनर्जीज आ रही हैं जो मैं देख रही हूँ ना, और इस डेविल की वजह से क्या हो रहा है कि आपके रिलेशनशिप में, आपका रिलेशनशिप तो है इनके साथ और अच्छा रिलेशनशिप है, रिश्ता बहुत खूबसूरत है आप दोनों का, लेकिन जो डेविल है ना वो आपके बीच में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है, ठीक है। ये डेविल नहीं चाहता है कि आप लोग किसी आ, मतलब आप लोगों के बीच में स्ट्रॉन्ग एनर्जीज हो या फिर आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी हो, तो कुछ ना कुछ डेविल के इन्वॉल्वमेंट की वजह से जब से डेविल की एनर्जीज आई है तब से रिश्ता बिगड़ना शुरू हो गया होगा। अगर आप ध्यान देंगे तो आपको महसूस होगा कि हाँ जब से डेविल की एनर्जीज, और अगर मान लीजिए आपको कोई खबर ही नहीं है कि आपके रिलेशनशिप में कोई डेविल है कि नहीं है, या फिर आपको कंफर्म है, तो भी यहाँ पर एक बार चेक ज़रूर कर लें, क्योंकि डेविल की एनर्जीज है तो फिर ऐसी क्या चीज़ है, क्योंकि गुस्सा भी कई बार ऐसा हुआ है, मैंने देखा है, बहुत ज़्यादा देखने पर मिला पाया है मैंने कि गुस्सा ही आपके पर्सन का इतना भयंकर गुस्सा और ईगो कि वही डेविल बन गया। मतलब उनका गुस्सा, डाउट, मतलब होता है ना जैसे बहुत सारे लोग होते हैं, कुछ लोग होते हैं जो डाउट नहीं करते, बट यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं, एक तो डाउट बहुत ज़्यादा, ईगो एंड गुस्सा, तो ये तीनों चीज़ें भी हो सकती हैं। और जैसे कि मैंने बोला कि डेविल जिसकी इन्वॉल्वमेंट जब से पड़ी है आपके रिश्ते पर, वो तब से प्रॉब्लम्स ज़्यादा हो रही हैं।
आपके रिश्ते को लेकर देखो एक चीज़ तो है कि ये आ, सीरियस तो है, क्योंकि कहीं ना कहीं इनको लगता है कि इन्हें अपनी ज़िम्मेदारी निभानी भी चाहिए, लेकिन फाइव ऑफ कप्स में है। देखो मेन चीज़ क्या है ना कि आप लोगों का रिश्ता तो बहुत प्यारा है, ठीक है, बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है, लेकिन जैसे रिश्ते में ना आ, रिश्ते में ना बहुत मतलब एक दूसरे को लेकर बहुत सारी चीज़ें अब होने लगी जो पहले नहीं होती थी। जैसे कि मिसअंडरस्टैंडिंग तो बहुत ही होने लगी है, छोटी छोटी बातों पर झगड़े हो जाते हैं जो कि सोचा भी नहीं है कि हाँ भाई इस बात पर आज झगड़ा हो जाएगा। अचानक से ब्लॉक ही कर देते हैं आपको, है ना, आप समझ ही नहीं पाते हो कि आखिर ब्लॉक क्यों किया, और फिर अनब्लॉक भी कर देते तो आप ये भी नहीं समझ पाते हो कि आखिर अनब्लॉक क्यों किया। दोनों ही चीज़ें हैं। फीलिंग्स लव है, ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आ, कुछ चीज़ें हैं जो शायद बहुत ज़्यादा मिसगाइड हो जाते हैं दूसरों से, तब उन्हें ऐसा लगता है, या फिर कुछ चीज़ें हैं जो क्लियर नहीं हो पा रही हैं इनके और आपके बीच में, उस क्लियरिटी की वजह से भी ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, तो भी ऐसा करते हैं। मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत है, किसी तीसरे इंसान ने बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की है। तो आपके रिश्ते को लेकर मतलब अंडरस्टैंडिंग तो बहुत है, नाराज़गी जैसे मैंने बोला, अभी इन्होंने मुझे लग रहा है कि आप ये आ, आपसे दूर है, मतलब दूरियाँ सी इन्होंने बना रखी है, लेकिन दूरियों में क्या हो रहा है ना कि मूड बहुत ख़राब हो रहा है, आपको लेकर बड़ा ही स्ट्रेस हो रहा है इनको, क्योंकि इस रिश्ते को, आपके रिश्ते को ये इंसान तोड़ना नहीं चाहता है। कहीं भी ऐसे भी ऐसी एनर्जी मुझे अभी तक नहीं मिली है कि जिसमें मुझे ये दिखे कि हाँ ये पर्सन आपसे रिश्ता रखने नहीं चाहते हैं। हाँ, दूसरे की इन्वॉल्वमेंट दिख रही है, बहुत ज़्यादा दिख रही है, जिस वजह से आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स हो रही हैं। अभी भी ऐसी स्थिति बन रही है कि आपके रिलेशनशिप में अगर कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो वो ठीक हो सकता है, और अगर ठीक हो जाता है रिलेशनशिप तो फ्यूचर के बारे में अगर मैं देखूँ तो फ्यूचर आपका इनके साथ, फिर फ्यूचर आपका इनके साथ होगा और स्टेबल फ्यूचर होगा। क्योंकि जैसे मैं देख रही हूँ कि जो चीज़ें हो रही हैं, जैसे कि अचानक पहले सब कुछ ठीक था पर अचानक सडन ही चीज़ें ख़राब हो जाना, तो ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है, क्योंकि ये किसी के इन्वॉल्वमेंट की वजह से भी है। दूसरा magical controlling, like controlling energies बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है, जिस वजह से भी उनका जो रिएक्शन मिल रहा है आपको देखने को, आ, वो इस तरीके का पहले नहीं था, सडन हो गया है। तो बहुत ही ऐसा व्यवहार कि पहले एकदम कनेक्ट होना, लाइक फिर सडन ऐसा कि इतनी दूरी पर होने पर, आपके पास आने पर भी, आपके बोलने पर भी उनका और दूर चला जाना, ना कि बात करना, लाइक समझ रहे हो ना। तो ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। अभी सेवन ऑफ कप्स है तो इनके ऊपर एक तरीके से आ, बहुत कंट्रोल, बहुत ही कंट्रोल। अब यहाँ पर देख भी रहे होगे ना, कहीं ना कहीं सारे कप एक जैसे नहीं है ना, किसी कप में कुछ एनर्जीज़ है, किसी कप में कुछ एनर्जीज़ है, तो लाइक सेम ऐसी एनर्जीज़ है कि किसी किसी की एनर्जीज़ बहुत पॉजिटिव होती है। अगर आप उनसे बात करते हो ना तो आपको लगता है कि बस ये बोलता रहे और मैं सुनता रहूँ या मैं सुनती रहूँ। लेकिन समटाइम्स ऐसा होता है कुछ लोगों की एनर्जीज इतनी नेगेटिव होती है कि आप उस नेगेटिव एनर्जीज़ में अगर चले जाते हो तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होना फील हो जाता है। तो यहाँ पर कुछ नेगेटिव कॉन्टेक्ट्स हो सकते हैं, मतलब लाइक अगर मैं बोलूँ तो कहीं ना कहीं झगड़े, आर्ग्यूमेंट्स हैं किसी के इन्वॉल्वमेंट की वजह से, जिनकी इन्वॉल्वमेंट की वजह से आपके रिश्ता ख़राब होना शुरू हो गया है। और अगर सिचुएशन ठीक हो जाती है आपके रिलेशनशिप में, जैसे कि मैं देख रही हूँ, क्योंकि इन्हें आपके रिश्ते की चिंता है और प्यार ये आपसे बहुत ही ज़्यादा करते हैं, फीलिंग्स बहुत इनकी लविंग है, तो अगर आपका रिलेशनशिप ठीक हो जाता है तो कहीं ना कहीं फ्यूचर अगर मैं देखूँ तो फ्यूचर में स्टेबिलिटी है, तब फ्यूचर अच्छा है। अगर आज की डेट में रिलेशनशिप ठीक हो जाता है तो डेफिनेटली इनके साथ आपका रिलेशनशिप स्टेबल है, चाहे रिश्ता कोई भी क्यों ना हो। क्यों ऐसा मैं कह रही हूँ, क्योंकि ये इनकी जो एनर्जीज़ देख रही हूँ ना, वो एनर्जीज़ आपके पास आपके प्यार को पाने क्या बोल बोला जाता है कि आपके प्यार को पाना चाहते हैं, लाइक, ठीक है। तो ये दिख रहा है मुझे। तो यहाँ पर राशियाँ मेरे को आज सबसे पहले मीन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, धनु राशि, कर्क, सिंह, कन्या, जेमिनी, टॉरस ना, ये राशियाँ यहाँ पर, मेष राशि, ये राशियाँ यहाँ पर मुझे दिख रही हैं, ठीक है। <coughs> I am so sorry, I am so sorry. तो ये आ, दिख रही है मेरे को एनर्जीज। अभी अच्छा वो फाइव ऑफ कप्स में देखो आप, फाइव ऑफ कप्स पर बार बार नज़र पड़ रही है, इतने सारे कार्ड रखे हैं बट नज़र फाइव ऑफ कप्स पे पड़ रही है। तो क्या हो रहा है ना, आप ये समझ लो कि रोते हैं ये आपके लिए, अंदर ही अंदर रोते हैं। आपके पास थे ना जब आपका रिश्ता सही था तब इनकी लाइफ बहुत अच्छी थी। दूरियों में चाहे ये एक छत के नीचे रहते हों, चाहे आपसे दूर रहते हों, चाहे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो, चाहे एक साथ का कांटेक्ट हो, लेकिन वो प्यार आप लोगों के बीच में अभी दिख नहीं रहा है। प्यार तो है, प्यार अपनी जगह बेशक है, लेकिन जो दूरियां हो गई हैं ना उसमें अंडरस्टैंडिंग नहीं है, झगड़े होते हैं, आर्ग्यूमेंट, तो इसमें इनको भी अच्छा नहीं लगता है। इनकी जो फीलिंग्स है ना बहुत सैड होती जा रही है। पहले से आप इनको देख भी रहे होगे कि पहले से ही काफ़ी बदल गए हैं, रौनक तो जैसे खो सी गई है, एकदम दुखी रहते हैं, परेशान रहते हैं, कुछ कहो तो नाराज़ हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं, मतलब एक होता ना लाइक चमक चली गई है पूरी तरीके से। अगर आप इनके फेस को देखोगे ना तो आप लगेगा आपको कि हाँ ये सैड है। आप इस चीज़ को देखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि टैरो कार्ड ये वाला यही बता रहा है। आप कितना रेजोनेट कर रही है I don't know, अगर रेजोनेट करे तभी देखिएगा। मतलब एक होता है ना कि जैसे किसी को हम बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, जैसे मान लीजिए ये आपको बहुत प्यार करते हैं, अभी आपके साथ इनका कांटेक्ट नहीं है, डेविल का भी पूरा इफेक्ट है, तो क्या होता है ना कि ऐसे में इंसान सैड हो जाता है, परेशान हो जाता है। तो यही चीज़ इनकी दिख रही है, क्योंकि ये आपको पाना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी में आप इनकी इनकी ज़िंदगी में आपकी बहुत इम्पोर्टेंस है और आपने इनको बहुत संभाला भी है, लेकिन अभी आ, कुछ दिनों से बहुत चीज़ें डिस्टर्ब हो रही हैं जिस वजह से ये काफ़ी मेंटली तौर पर परेशान है। अब ये अंदर से तो यही चाहते हैं कि आपके साथ चीज़ें ठीक हो जाए और जो रिलेशनशिप है इनका और आपका वो वो चलता रहे, नहीं खोना चाहते हैं। लेकिन हालात इसके क्या होता है ना कि जब बात करने चलते हो आप लोग तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें डिस्टर्ब हो जाती है, या फिर ये जब आपसे बात करना चाहते हैं तो भी कहीं ना कहीं मैंने बोला डेविल की बहुत नज़र है, तो इस वजह से ये क्लैरिटी नहीं दे पा रहे हैं आपको, बात नहीं कर पा रहे हैं। ब्लॉक कर दिया है तो ब्लॉक में भी अच्छा नहीं लगता है, आपसे बात करने का मन होता है, लाइक that. ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिख रही हैं। ओके, तो अभी डिफाइन करेंगे टैरो कार्ड को, देखिए कितना रेजोनेट कर रहा है आपको, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा मुझे। एंड यूनिवर्स से मैं दिल से प्रार्थना करूंगी, सच में डियर गाइज मैं यहाँ पर भी प्रार्थना करती हूँ, प्रेयर करती हूँ आपके लिए, और डेली मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि भाई जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जो भी लोग मुझे सब्सक्राइब करते हैं, यूनिवर्स प्लीज़ आप उन्हें सपोर्ट करें, उनका रियूनियन हो जाए, क्योंकि मैं किसी का नाम नहीं जानती हूँ, किसी का नाम नहीं जानती हूँ मैं। जो मेरे पास आते हैं गाइडेंस लेने के लिए, रीडिंग लेने के लिए, उनका नाम तो मुझे याद रहता है, पता रहता है, लेकिन वैसे नहीं जानती हूँ, तो इसलिए मैं बोल देती हूँ। तो देखो आ, कहीं ना कहीं आ, जो आपकी पर्सन है वो कुछ बिग डिसीज़न ले सकते हैं आपसे रिलेटेड, ठीक है। मेन चीज़ क्या हो रहा है कि ये पर्सन आपको अनब्लॉक करेंगे, इनकी जो फर्स्ट एनर्जीज मिल रही है, ये अगर इन्होंने ब्लॉक किया है तो अनब्लॉक करेंगे। और अगर आपके रिश्ते में कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हो रही है जिसमें आपका रिश्ता ख़राब हो रहा है, तो ये पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं आपसे रिलेटेड कोई एक्शन ले सकते हैं, बहुत ही आ, मतलब वंडरफुल एक्शन होगा। दूसरी चीज़, सबसे पहले ये आपके और अपने रिश्ते को सुधारेंगे, क्योंकि बहुत चीज़ें ऐसी हो गई हैं जो आप लोग के बीच में ना अंडरस्टैंडिंग, मतलब बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग बची नहीं है, मतलब कहीं ना कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो गई है। हो सकता है कि आप ये बोलो नहीं मैम मेरे मैं, मैं तो समझती हूँ इनको, या मैं तो समझता हूँ इनको, लेकिन वो नहीं समझते हैं। यस, तो कोई वही चीज़ है ना, आप समझो या वो ना समझे, लेकिन मेन चीज़ है कि दोनों की एनर्जीज़ में चेंजेस हैं। बट ये एनर्जीज़ में अभी भी मैं बोल रही हूँ कि आपके एनर्जीज़ आज के Tarot card reading में, आज के एनर्जीज़ में मुझे बहुत ऐसे साइन मिल रहे हैं कि अगर आपका रिश्ता ठीक हो जाता है, फ्यूचर आपका साथ होगा, पॉसिबिलिटीज़ फ्यूचर में साथ है आपके। और देखिए मैं बोलती जा रही हूँ और कार्ड्स आते जा रहे हैं, और आप खुद देख लीजिएगा इस कार्ड को, तो फ्यूचर डेफिनेटली आपका साथ होने वाला है। अगर आज की जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जो एनर्जीज हो रही हैं, स्टक एनर्जीज हो रही हैं, ओपन हो जाती हैं लाइक, तो सक्सेसफुल एनर्जीज आ रही है आपकी फ्यूचर की। और एक दूसरे को सपोर्ट आप हमेशा ऐसे ही करते रहोगे, क्योंकि ये पर्सन के दिल में प्यार है, तो कहीं ना कहीं लौट आएगा आपका ये पार्टनर आपके लाइफ में, सडन लौटेंगे, ये भी देख लीजिएगा। एंड जितना भी रेजोनेट करा है ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। और आपको आपको अपना और अपने पर्सन का बिल्कुल क्लियरली जानना है रिश्ता, टैरो card reading लेनी है, करियर, फाइनेंस, किसी के भी लिए भी, लव लाइफ, मैरिज लाइफ, किसी के लिए भी, तो आप बात कर सकते हैं। आप मेरा नंबर वीडियो पर मिल जाएगा, वहाँ से लेकर अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। देन मैं आपसे बात करूँगी। And take care, bye bye.